मैं हूँ प्रोफेसर ग़ुलाम अब्बास और आप देख रहे हैं YouTube channel Visual Arts and Culture. आज हम Nastaliq Lahori की एक्सरसाइज नंबर 14 करेंगे, जिसमें हम मीम बनाना सीखेंगे। तो आइए देखते हैं मीम किस तरह से बनेगी। नाज़रीन, लाइन नंबर टू, लाइन नंबर टू और वन के दरमियान में तकरीबन लाइन नंबर वन से एक Qat नीचे यहाँ से शुरू करेंगे ये। और यहाँ पे जो है ये एक चीज़ इम्पॉर्टेंट है कि ये इसका जो एंगल बनेगा यहाँ से, तो वो 45 टू 50 ये एंगल है इस कलम के रखने का। इसके बाद इसको हम मूव करेंगे, एक नुक्ता लगाएंगे जो वन बाई वन का होगा। और ये नुक्ता जो है ये आ, बिल्कुल आ, जैसे हम रूटीन में लगाते हैं, सिर्फ कर्व नहीं होगा इसमें। ये लाइक ये ये नुक्ता है, ये एक Qat इधर से और एक ही Qat यहाँ से, ये एक Qat. और उसके बाद हम हल्का सा इसको कर्व बनाते हुए यहाँ तक जो है वो इस एंगल पे लेके आएंगे ये। और यहाँ तक जो है ये देखिए, अगर ये पॉइंट जो है यहाँ से हमने कलम रखी थी, ये आई, यह इसको कंसीडर करते हुए ये तकरीबन जो है ये, ये यहाँ से यहाँ तक इसका दो Qat का फासला बनेगा। ये ये डिस्टेंस जो है ये दो Qat होगा। यहाँ से अगर हम इसको पैरेलल लाइन लगाएंगे तो ये एक Qat जो है वो इसकी डेप्थ होगी, एक Qat इसकी डेप्थ है और ये दो Qat जो है यहाँ से इसका डिस्टेंस है। इसके बाद जो है हम एक अलिफ बनाएंगे जो ऊपर से नीचे, और ये लाइन नंबर फोर से अगर नीचे भी आ जाए तो कोई हरज नहीं, लेकिन इसकी जो रिकमेंडेड लेंथ है तकरीबन वो पाँच Qat है। ये तो ये पाँच। ये पाँच Qat से कम ज़्यादा हो सकता है, ये डिपेंड करता है कि आप जहाँ पे लिख रहे हैं वहाँ पे अवेलेबल स्पेस किस किस तरह की है। और अगर हम यहाँ से ये सर्कल बनाएंगे तो यहाँ पे हमारे पास तकरीबन जो है वो ये पौन Qat जो है एक Qat से थोड़ा सा कम स्पेस बनेगी। जी, एक दफ़ा फिर से हल्की सी इसकी कलम की मूवमेंट जो है वो देखने वाली है। ये नुक्ता, उसके बाद इसी एंगल पे कलम को ये मूव करेंगे, ये, और इसके साथ ये नीचे की तरफ अलिफ, ये। जी नाज़रीन, आज की हमारी एक्सरसाइज ख़त्म होती है। ये हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियोस को देख सकें। आपका बहुत शुक्रिया।